Welcome back to our channel. Last class में आपने देखा था हमने क्लॉक या घड़ी बोलते हैं जिसे, घड़ी के बहुत से क्वेश्चंस करे थे और जिसमें हमने दो कंसेप्ट अपने समझ लिए थे कि जब हमें टाइम दिया हो तो हमें एंगल कैसे फाइंड करना है और दूसरा केस था कि जब हमें एंगल दिया हो तो हमें टाइम कैसे ज्ञात करना है। आज हम कुछ और क्वेश्चन करेंगे और एक जो तीसरा कंसेप्ट होता है मिरर इमेज वाला, उसको भी हम क्लियर करते हुए चलेंगे। तो फर्स्ट वन बाय वन हम अपने क्वेश्चंस करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, the angle between the minute hand and the hour hand of a clock when the time is eight thirty. आठ बज के तीस मिनट पर या साढ़े आठ बजे आपका मिनट की सुई और घंटे की सुई के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा। तो इसके लिए मैंने आपको बहुत आसान सा फॉर्मूला बताया, आपको वो फॉर्मूला याद रखना और बार बार जब आप क्वेश्चन करोगे तो फॉर्मूला अपने आप याद हो जाएगा। इलेवन बाई टू, ग्यारह बटे दो मिनट माइनस थर्टी इंटू our. अब हम यहाँ पे वैल्यू रखेंगे अगर, तो वैल्यूज रखने पे हमें होता है यहाँ पे इलेवन बाई टू, मिनट हमें दिया हुआ है थर्टी, तीस मिनट पे बात हो रही है तो मैंने इंटू थर्टी माइनस तीस गुणा गया आठ, घंटा दिया है आठ। अब अगर इसे कैंसिल करें तो ये हो जाएगा फिफ्टीन, और फिफ्टीन और इलेवन की मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा वन सिक्सटी फाइव, और आठ और थर्टी की मल्टीप्लाई करेंगे तो टू फोर्टी। अब मैंने आपको बताया था अगर ये साइड वाला बड़ा होगा तो इसमें से इसको माइनस कर देना है, और अगर ये बड़ा होगा तो इसमें से इसको माइनस कर, इस साइड में से माइनस कर देना। अभी यहाँ पे हमारे पास दो सौ चालीस बड़ा है तो दो सौ चालीस में से जब हम वन सिक्सटी फाइव को घटाएंगे तो हमारा कितना आएगा आंसर, सेवेंटी फाइव डिग्री। तो आंसर क्या हो गया आपका, सेवेंटी फाइव डिग्री। ये मोस्ट ऑफ द exam में यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आपको कोण निकालना होता है, बट आपको अपने तीनों तीनों के तीनों कॉन्सेप्ट ये अपने क्लियर करते हुए चलने हैं कि अगर exam का लेवल थोड़ा बढ़ के आया तो तब एंगल से आपको टाइम निकालने वाला क्वेश्चन पूछा जा सकता है। At what time in minutes between three o'clock and four o'clock both the needles will coincide each other. इसमें ये पूछ रहा है कि कितने समय पे जो घंटे और मिनट्स की सुई हैं वो संपाती होंगी तीन और चार बजे के बीच में। संपाती का मैंने आपको बताया था कि एक के ऊपर एक कितने बजे के टाइम पे होंगी। अब संपाती की अगर बात करें तो पहले तीन कंडीशन आपको बताई है मैंने, एक राइट एंगल वाली यानी समकोण त्रिभुज वाली, एक जब सुइयां विपरीत उसमें होती हैं तो इसमें एक सौ अस्सी डिग्री का होता है, और तीसरी होती है संपाती वाली या कोइंसाइड वाली जिसमें ज़ीरो डिग्री का कोण होता है। अब आपको एंगल की जगह क्या रखना है, ज़ीरो डिग्री। तो मैंने आपको टाइम का फॉर्मूला बताया है, time equals to two upon eleven H into thirty plus minus A angle. अब देखिए आपको अगर यहाँ पे टाइम तीन फर्स्ट क्वाड्रेंट में बन रहा है, प्रथम चतुर्थांश में बन रहा है तो आपको प्लस रखना है, और द्वितीय चतुर्थांश में बने तो आपको माइनस रखना है। तो यहाँ पे कंडीशन प्लस की होगी। अब हम वन इसको स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा दो बटे ग्यारह एच इंटू थर्टी, थर्टी मैंने ऐसे रखा, एच की जगह क्या है, जो पहला वाला टाइम होता है थ्री, ये मैंने रख दिया, प्लस एंगल ज़ीरो डिग्री है तो ज़ीरो डिग्री की जगह ज़ीरो, इसका कोई मतलब ही नहीं है यहाँ पे। अब अगर हम इसे सॉल्व करते तो थर्टी इंटू थ्री नाइन्टी, और नाइन्टी की मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो हो जाएगा वन एटी, यानी वन एटी बाई इलेवन। अब इलेवन को जब एक सौ अस्सी में ग्यारह से भाग करेंगे तो भाग देने पे क्या आता है, देखिए ये वन हो जाएगा, इलेवन वन, यहाँ पे बचेगा सेवन ज़ीरो, फिर जाएगा छः बारी सिक्सटी सिक्स, और नीचे बचेगा आपका शेषफल या रिमाइंडर चार। तो मैंने आपको बताया इसे कैसे लिखते हैं, भागफल जो भाग दे के आया उसको यहाँ, जो उसके बाद रिमाइंडर आया शेषफल उसको यहाँ, और उसके बाद जो जिससे हमने भाग दिया होता है भाजक, उसे मैंने लिख दिया ऐसे। तो देखिए क्या बना मेरा, सोलह सही चार बटे ग्यारह या सोलह एंड फोर अपॉन इलेवन। इसको जोड़ते हैं हम जो पहले वाला समय होता है तीन, यानी तीन बज के सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट पे वो कोइंसाइड करेंगे, जो सुइयां हैं वो एक दूसरे पर संपाती होंगी। यहाँ पे जो हमारा दिया हुआ है ये आंसर पूरा नहीं है, इसके बाद पास्ट थ्री भी होगा, यानी तीन बज के उसको ऐड किया जाता है। अच्छा, यहाँ पे केवल मिनट्स पूछा हुआ था, हाँ तो फिर ये आंसर ठीक है कि केवल मिनट्स पूछा है तो तब तो इतने ही मिनट बाद वो आपस में कोइंसाइड करेंगी, लेकिन अगर समय पूछा होता तो पास्ट थ्री किया जाता फिर। अब हम अपना अगला क्वेश्चन करते हैं। In, in sixteen minutes the minute hand gains over the hour hand by. इसमें बोल रहा है कि सोलह मिनट में जो मिनट की सुई है वो घंटे की सुई से कितने अधिक डिग्री का कोण बना रही होगी, यानी कि कितने डिग्री का दोनों के बीच अंतर होगा। अब देखिए, मैंने एक चीज़ आपको लास्ट क्लास में बताई थी कि साठ मिनट में कितने डिग्री का बनता है, तीन सौ साठ, और एक मिनट में बनता है आपका, अ, सिक्स डिग्री। और सेम घंटे में बताया था मैंने कि एक घंटे में बनता है आपका, अ, तीस डिग्री का। अब अगर मैं एक चीज़ आप इसमें नहीं सीखेंगे अभी, नई चीज़ कि एक घंटे की सुई को अगर मैं मिनट की फॉर्म में बताऊं कि अगर मैं बोलूं कि एक घंटे में कितने डिग्री का कोण बन रहा है, तीस डिग्री का, लेकिन एक घंटे की सुई यहाँ मिनट भी क्रॉस करते आती है, तो एक घंटे की सुई एक मिनट में कितना बनाएगी ये आपको बताऊंगी मैं। तो एक घंटे की सुई एक घंटे में तीस डिग्री का बना रही है, यानी एक घंटे को मैं साठ मिनट लिख सकती हूँ, साठ मिनट में वो बना रही है तीस डिग्री का। ये इस मिनट से अलग है, ये एक मिनट की सुई की बात हो रही है और यहाँ पे घंटे की सुई की बात हो रही है, यानी घंटे की सुई एक साठ मिनट में तीस डिग्री का कोण बनाती है, तो एक मिनट में कितना बनाएगी, तीस बटे साठ, यानी कि तीस के काटेंगे तो वन बाई टू डिग्री। यानी आपको एक चीज़ नहीं पता चलेगी कि एक घंटे की सुई, घंटे वाली सुई एक मिनट में आधे डिग्री का कोण बनाती है, जबकि वह एक घंटे में कितने डिग्री का कोण बनाती थी, तीस डिग्री का। ये घंटे की सुई की बात। और अगर वही बात रही मिनट की सुई की, तो मिनट की सुई एक मिनट में आपका छः डिग्री का कोण बनाती है। अब पूछा गया है सोलह मिनट, मैंने इसे मिनट में चेंज क्यों करा, क्योंकि हमारा सारा क्वेश्चन मिनट में है। जब एक मिनट में छः डिग्री है तो सोलह मिनट में कितना होगा, सोलह इंटू सिक्स यानी नाइन्टी सिक्स। तो ये मिनट की सुई ने बना दिया नाइन्टी सिक्स डिग्री का कोण। अब मैं घंटे की सुई से बनाती हूँ। घंटे की सुई अभी बताया मैंने एक मिनट में बनाती है हाफ डिग्री का, तो सोलह मिनट में कितना बना देगी, सोलह गुणा हाफ यानी सोलह का एक बटे दो निकालूंगी तो ये हो जाएगा आपका आठ डिग्री। अब दोनों के बीच डिफरेंस कितना आ गया, यहाँ पे आया था मेरा मिनट की सुई से 96 डिग्री और घंटे की सुई से आया मेरा एट डिग्री। दोनों को अगर मैं माइनस करूँगी तो सोलह में से आठ गया आठ और यहाँ हो जाएगा 88 डिग्री, यानी दोनों के बीच डिफरेंस कितना है 88 डिग्री। यहाँ सोलह की जगह बीस हो सकता है, पच्चीस हो सकता है, लेकिन आपको अगर मिनट में है तो दोनों चीज़ों को मिनट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। आज आप एक तीसरी नई चीज़ सीखे कि घंटे की सुई एक मिनट में हाफ डिग्री का कोण बनाती है और एक घंटे में बनाती है तीस डिग्री का, और मिनट की सुई एक मिनट में छः डिग्री का कोण बनाती है। ये तीनों चीज़ें आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। Now question number four is, in how many times are the hands of a clock at right angle in a day? Last में मैंने आपको बताया था लास्ट क्लास में कि दिन में कितनी बार जो सुइयां होती हैं घड़ी की वो सीधी होती है। तो सीधी दो कंडीशन में हो सकती है, एक तो जब वो संपाती हों, एक दूसरे के ऊपर हो, एक हो, और एक होती है जब वो अपोजिट डायरेक्शन में हो। तो बाईस बार वो अपोजिट डायरेक्शन में होती है यानी वन एटी का डिग्री का कोण बना रही होती है, और बाईस बार वो संपाती होती हैं यानी फोर्टी फोर टाइम्स वो सीधी थी। आज क्वेश्चन है कि दिन में कितनी बार किसी घड़ी की सुइयां नाइन्टी डिग्री का, यानी कि ये आपको दिया हुआ है राइट एंगल नाइन्टी डिग्री का कोण बनाती है, समकोण पर होती हैं, तो कितनी बार होती है, ये क्वेश्चंस आपको एज it is याद रखने हैं। फोर्टी फोर टाइम्स। इसमें कोई कैलकुलेशन नहीं रखनी है, कुछ नहीं करना है, आपको बस रट लेने हैं, याद रखने हैं, क्योंकि अगर क्वेश्चन सीधा पूछ लिया गया तो इसमें सारे फॉर्मूले, सारी कैलकुलेशन ऐसी रह जाएगी, क्योंकि ये निकालना बहुत मुश्किल है। आपको सीधा याद रखना है कि चवालीस बार राइट एंगल होती हैं, बाईस बार संपाती होती हैं और बाईस बार आपकी ऐसे अपोजिट डायरेक्शन में होती हैं। What is the angle made by the hour hand and the minute hand if the clock shows nine fifteen P M? नौ बज के पंद्रह मिनट में आ, आपको अपना एंगल बताना है कि नौ बज के अगर पंद्रह मिनट है तो घड़ी की घंटे की सुई और मिनट की सुई के बीच कितना कोण बनेगा। ये क्वेश्चन आप खुद करोगे, आप इन ऑप्शंस को नहीं देखोगे और अपना आंसर जो होगा, इस टाइप के हमने लगभग कई बहुत सारे क्वेश्चन कर दिया, आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। इन ऑप्शंस पे आप ध्यान न दें, मे बी ये ऑप्शन सही भी हो सकते हैं और गलत भी हो सकते हैं, बस आपको अपना आंसर लिखना है। अब हम अगला क्वेश्चन करते हैं।
Now question number six is when the hands are in the opposite direction they are dash dash minutes spaces apart. इसमें बोल रहा है कि अगर घड़ी की सुइयां वो विपरीत दिशा में है तो वो एक दूसरे से कितने मिनट की दूरी पर होती हैं। अब देखिए इस, इस क्वेश्चन में आप कॉमन सेंस भी लगा सकते हैं। अगर आप देखिए आपको बोला हुआ है अब ऑपोजिट डायरेक्शन में है घड़ी की सुइयां, तो अगर मैं इसमें बनाना चाहूँ तो आप देखेंगे, अगर देखिए मैं सिंपली यहाँ पे एक बारह होता है और यहाँ पे छः होता है, बाकी यहाँ पे एक दो तीन चार और पाँच, ये भी तो अपोजिट डायरेक्शन है, आप इसी में ऐसे ही कर लीजिए। अपोजिट डायरेक्शन में 180 डिग्री का कोण बनता है। अब देखिए एक दूसरे से कितने दूरी पर है, यहाँ से यहाँ तक आपको पता है कि आधा घंटा लगता है, आधा घंटा यानी तीस मिनट। तो आप किसी भी उसमें देखेंगे, ऐसे में देखेंगे तो तीस और तीन और नौ के बीच भी एक तीस मिनट का गैप होता है, दो और आठ के बीच भी तीस मिनट का होता है, एक और सात के बीच भी तीस मिनट का गैप होता है। यानी कि आपका सिंपल आंसर क्या हो जाएगा, जब भी ऑपोजिट डायरेक्शन होगी तो तीस मिनट की दूरी पे वो एक दूसरे से सुइयां होंगी। अब अगला क्वेश्चन है question number seven, what is the ratio of eighteen minutes to one hour. अट्ठारह मिनट का क्या अनुपात होगा एक घंटे से, आपको अट्ठारह मिनट का अनुपात ज्ञात करना है, यानी आपको अट्ठारह मिनट और एक घंटे का अनुपात ज्ञात करना है। तो कभी भी हम कोई भी क्वेश्चन कर रहे हैं तो जो ये राशियाँ होती हैं ये सेम होनी चाहिए। अगर यहाँ पे मिनट है तो यहाँ पे भी मिनट होना चाहिए, यहाँ पे घंटा है तो यहाँ पे भी घंटा होना चाहिए। अब देखिए एक घंटे को हम मिनट में चेंज कर सकते हैं, एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, यानी एक घंटे को मिनट में चेंज करेंगे तो हो जाएगा साठ मिनट एक की जगह मैंने, और अनुपात का मतलब होता है बट्टे, यानी कि हम भाग दे रहे हैं उस चीज़ को। तो अब देखिए अट्ठारह मिनट अनुपात साठ मिनट, तो ये कितना हो जाएगा, अगर हम इसे काटते हैं तो छः से कटेगा तीन और ये कट जाएगा दस बारी, तो तीन अनुपात दस इसका आंसर हो जाएगा। A clock is started at noon. By ten minute past ten, past five the hour hand has turn through. इसमें आपको बोला गया है कि कोई घड़ी है वो बारह बजे स्टार्ट होती है या नून में स्टार्ट होती है, तो पाँच बज के दस मिनट पे घड़ी की घंटे की सुई कितने डिग्री कोण पे होगी, आप उसको घंटे की सुई द्वारा कोण ज्ञात करना है। अब देखिए मैंने कल भी आपको, अब बारह बजे से पहले वो कितने बजे तक गई, पाँच बजे तक गई, यानी कितने घंटे का टाइम हो गया है, पाँच घंटे। अब पाँच घंटे में कितने डिग्री का कोण बनाया होगा उसने, जब एक घंटे में कितना बनाती है, तीस डिग्री, तो तीस पंजे डेढ़ सौ, यानी डेढ़ सौ घंटे, डेढ़ सौ डिग्री का कोण तो उसने पाँच बजे तक बना दिया है। अब बचा दस मिनट, दस मिनट में कितने डिग्री का बनाया होगा, अभी मैंने बताया कि एक मिनट में घंटे की सुई हाफ डिग्री का बनाती है, तो दस मिनट में कितना हो जाएगा, दस गुणा हाफ, यानी ये हो जाएगा आपका पाँच डिग्री। तो टोटल कोण कितना हो गया, एक सौ पचास पहले बन गया था, बाकी दस मिनट में उसने पाँच डिग्री बनाया, तो ये हो जाएगा एक सौ पचास प्लस फाइव, ये हो गया आपका एक सौ पचपन डिग्री।
ये हो गया आपका घंटे की सुई द्वारा। ऐसे आपको मिनट की सुई से भी पूछ सकता था, और मिनट की सुई आपको पता है कि एक मिनट में छः डिग्री का बनाती है, बाकी आपको कितने भी मिनट पूछ ले आप उसको कर लेंगे। अब क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका अगला, when the two hands are at right angle they are dash dash minutes space spacious apart. वही क्वेश्चन है कि अगर कोई दो सुइयां किसी घड़ी में नब्बे डिग्री के कोण पर हैं तो वे एक दूसरे से कितने मिनट की दूरी पर होंगी। अब यहाँ पे आप फिर से आपको पहले सबसे पहले इस क्वेश्चन में बहुत इजी क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है, आप अपना अंदाज़ा लेके या कुछ भी करके कर सकते हैं, बट आपको नब्बे डिग्री पता होना चाहिए कि नब्बे डिग्री कैसा बनता है। नब्बे डिग्री एक ये सीधी लाइन है, एक इसके ऊपर से सीधी लाइन। अब यहाँ पे बारह होता है और यहाँ पे तीन होता है, तो इनके बीच कितना अंतर होता है, पंद्रह डिग्री, पंद्रह मिनट का। यानी कि जब भी, जब ये इसमें हो गया कि जब भी अगर नाइन्टी डिग्री का कोण बने तो अंतर कितना होगा, पंद्रह मिनट का। सेम अगर यहाँ से देखा जाए तो ये भी पंद्रह मिनट होता है और इन दोनों के बीच भी पंद्रह मिनट होता है। ये सारे पंद्रह पंद्रह मिनट के अंतर में होते हैं जब भी नाइन्टी डिग्री का कोण बने, राइट एंगल बने। राइट एंगल को हम ये नाइन्टी डिग्री ना रह के अगर हिंदी में लिखेगा समकोण, तो आपको ध्यान रखना है कि समकोण वहाँ पे वर्ड यूज़ किया जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, what time does the does the mirror image of an analogue clock at five o'clock show. इसमें ये बोल रहा है कि अब मिरर इमेज वाले क्वेश्चन आ गए, बहुत इजी क्वेश्चन होता है कि मिरर इमेज में पाँच, अगर कभी पाँच बजा हुआ है किसी घड़ी में तो उसके दर्पण प्रतिबिंब में कितना समय होगा। तो इस क्वेश्चन में क्या करना होता है आपको, सिंपली बारह बज के जीरो मिनट से घटा देना होता है। यहाँ पे कितना समय है, पाँच बजे दिए है तो पाँच घंटे हैं, मिनट कितने हो गए, जीरो, जीरो से जीरो, बारह में से पाँच गया सात, यानी कि उस समय समय क्या बज रहा होगा, मिरर इमेज में सात बज रहा होगा। अगर हम क्वेश्चन देखें कि इसका मतलब ये है कि पाँच बज रहे, पाँच कुछ इस तरीके से बजते हैं, अगर ऐसे बज रहे हो और अगर हम इसको मिरर इमेज में देखें, मेरा मैंने यहाँ पे दर्पण प्रतिबिंब बना दिया तो ये बनेगा कुछ इस तरीके से बनेगा, मिरर इमेज उल्टी बनती है तो यहाँ पे कितना बज रहा होता है, सात। तो आपको क्या करना होता है, बारह बजे में से उसे घटा देना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question eleven, the circular measure of the included angle formed by the hour hand and minute hand of a clock at 3 PM will be. इसमें सिंपली पूछा हुआ है, इसको छोड़िए आप, सर्कुलर मेजर सिंपल पूछा हुआ है पहले कि घंटे की सुई और मिनट की सुई के बीच तीन बजे कितने डिग्री का कोण बनेगा। बाकी चीज़ मैं आपको बताऊँ, बाद में बताऊंगी। तो पहले मैंने कोण बनाने का आपको फॉर्मूला बताया, ये होता है ग्यारह बटे दो इंटू मिनट, मिनट कितने हैं, तीन बज के जीरो मिनट है, zero minus three in Minus thirty into R, R कितने आपके थर्टी इंटू थ्री, ये तो ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो की संख्या किसी भी संख्या से गुणा करते हैं तो ज़ीरो हो जाता है, तो हमारा आंसर कितना आ रहा है नाइन्टी डिग्री का, नाइन्टी डिग्री का कोण उसने बनाया है। लेकिन आप ऑप्शन में देखेंगे कि आपको यहाँ पे कहीं पे भी नाइन्टी नहीं दिख रहा है, आपको सारे पाई की फॉर्म में दिख रहे हैं। आपने आज तक पढ़ा होगा कि पाई की वैल्यू बाईस बटे सात होती है या तीन दशमलव एक चार होती है, लेकिन पाई की एक और वैल्यू होती है एक सौ अस्सी डिग्री। एक सौ अस्सी डिग्री आपको पाई कहलाता है। तो अभी मेरा आंसर आया है नाइन्टी डिग्री, यानी नाइन्टी कितना होता है, एक सौ अस्सी का आधा होता है। एक सौ अस्सी बटे दो को मैं नाइन्टी लिख सकती हूँ, तो सेम मैं पाई बटे दो को क्या लिख सकती हूँ, अपना नाइन्टी लिख सकती हूँ। तो वही है, अगर आपका आंसर तीन सौ साठ डिग्री आता, तीन सौ साठ डिग्री, तो आपका आंसर कितना हो जाता, टू पाई, क्योंकि पाई की वैल्यू एक सौ अस्सी होती है और एक सौ अस्सी का दुगना आपको तीन सौ साठ होता है, तो तीन सौ साठ, तीन सौ साठ को क्या बोलते हैं हम, टू पाई। आपको ध्यान रखना है एक सौ अस्सी डिग्री आपका पाई होता है। अगर आपका ऑप्शन में पाई की फॉर्म में आ जाए तो आपको कैसे आपका आंसर निकालना है। Now question number 12 is select the time that would, uh, depict the correct mirror image of 9:30 on a clock. आपको मिरर इमेज बतानी है, अगर क्लॉक में घड़ी में नौ तीस बज रहे हैं तो मैंने बताया आपको सिंपल सा इसका आंसर, आंसर कैसे निकालते हैं। बारह बजे में से आप घटा दीजिए इसे, तो नाइन थर्टी को घटाएंगे तो ये थर्टी हो गया, यहाँ बच जाएगा आपका एक, ग्यारह में से नौ गया आपका दो, यानी कि मिरर इमेज में घर कितने बजेंगे आपके दर्पण प्रतिबिंब में आपके बजेंगे दो बज के तीस मिनट। तो कुछ क्वेश्चन से जो इम्पोर्टेंट थे घड़ी के, और बाकी ऑलमोस्ट सारे टाइप के क्वेश्चन मैंने आपको करा दिए हैं। आप इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करिए, दो तीन फॉर्मूले जो आपको बताया उनको अच्छे से रिवाइज करते रहिए। फिर हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।